कहते हैं ना बुरे टाइम में ही अपनों की पहचान होती है ठीक ऐसा ही होगा अर्मान के साथ जो भाई करता था नफरत वो मिलकर ढूंडेगा अपनी भावी को स्टापलस के फेमर्शोई रिष्टा क्या कहला था में आप देखेंगे एक तरफ अभीरा की किन्नापिंग वहीं दूसरी तरफ दोनों भाईयों का मिलन अपकमिंग ट्रैक में होगा फुल फिल्मी धम्माका अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे चबर दस्त हाई वोल्ट चुकी है क्योंकि अर्मान तो त्यार है शादी के लिए कहीं अभीरा न मान जाए वैंप रूही के चहरे की घबराहट मनीशा ने देख ली और वो समझ गई है कि रूही अभीरा और अर्मान की बीच आने वाली है वह हंगामे के बाद विलन दादीसा रोहित से पूजा करन बहुत विलन दादीसा को समझाता है कि अर्मान शादी के लिए निकल गया लेकिन अभीरा भावी अभी भी आपकी हांग का इंतिसार कर रही है लेकिन विलन दादीसा को इस पाथ से कोई फरक ने पड़ता है दूसरी तरफ अभीरा नी भी एसल ले लिए कि वो शादी लेकिन वो उसका साथ देगी तब अभीरा के हाथ लाल चुनरी उड़कर पूजा में चली जाती है और दादीसा उसे पकड़ लेती है अभीरा इसे भगवान का इशारा समझती है और एलान करती है कि वो अर्मान से शादी कर रही है रूही और दादीसा के अलावा सब ही ही होता है लेकिन विलन दादीसा इन खुश्यों पर पानी फेरने वाली है क्योंकि वो अर्मान का साथ देगा दोनों भाई मिलकर अभीरा को धूनने वाले हैं अब दोनों भाई क्या फिल्मी सीन की तरह अभीरा को गुंडों से बचाएंगे या विलन दादी सा अभीरा को छोड़ने के लिए करेगी अर्मान के साथ कोई डील आपको क्या लगता हमें कमेंट करके जरूर बता हैं इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए फॉलो सब्सक्राइब करें इंस्टा फीड को साथी प्रेस करें हमारा बैल आइकन और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहें तो हमें फॉलो करना ना भूले